हेलो, नमस्कार, जय हिंद दोस्तों। मेरा नाम है दीपक और आप देख रहे हैं 4apki Success. Friends, इस वीडियो में हम लोग science के 50 प्रश्न को करने वाले हैं जो प्रीवियस ईयर्स के पेपर से लिए गए हैं और ये 10 साल में लगातार पूछे जा रहे हैं, रिपीटेड क्वेश्चंस हैं। तो आप इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा, बहुत ही अच्छे प्रश्न हैं। आप इन्हें रिवीजन पर्पस के लिए यूज़ कर सकते हैं और इसमें आपको कुछ प्रश्न इजी भी लग सकते हैं, कुछ प्रश्न टफ भी लग सकते हैं, लेकिन ये सभी प्रश्न आपको आना चाहिए, ठीक है। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। तो जनरल science में भी हम जो पार्ट कर रहे हैं वो है बायोलॉजी, और ये एक तरह से सीरीज चलाया जा रहा है या इसका पार्ट 4 है, ठीक है, पार्ट 4 है। 3 पार्ट ऑलरेडी अपलोड कर दी जा चुकी है चैनल पे। प्लेलिस्ट सबकी बना दी गई है, चैनल पे जाके आप प्लेलिस्ट चेक करें। और प्रॉब्लम अभी ये हो रहा है कि बहुत से वीडियोस की नोटिफिकेशन लोगों के पास जा नहीं रही है, स्टूडेंट्स देख नहीं पा रहे हैं। उसके कारण हम लोगों को दिन भर में आज 3 बार वीडियो डिलीट करना पड़ा। तो आप चैनल जाके चेक करते रहिए, वहाँ पे वीडियोस कभी कभी नहीं और नोटिफिकेशन जाता है, लेकिन वीडियोस अपलोड हो जाती है। तो सारे का जो है प्लेलिस्ट बना दिया गया है, इसका भी प्लेलिस्ट बना दिया गया है। तो चलिए शुरू करते हैं हमारे आज के इस वीडियो को। तो फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत की प्रमुख धान्य फसल क्या है? तो भारत की जो प्रमुख धान्य फसल है वह है चावल, ठीक है, चावल धान्य फसल यानी कि सेरेल्स, ठीक है, धान्य फसल यानी कि सेरेल्स। तो कुछ कुछ वर्ड्स जो इंपॉर्टेंट्स आएंगे उनके मैं इंग्लिश आपको बता दूंगा ताकि आपको प्रॉब्लम ना हो। बहुत से कमेंट्स आए थे कि सर थोड़ा थोड़ा एटलीस्ट पूरा को इंग्लिश नहीं कर सकते, कुछ कुछ टर्मिनोलॉजी है उसको इंग्लिश में बताएं। तो कोशिश करूंगा मैक्सिमम जो भी इंपॉर्टेंट मुझे लगेंगे कि उसको इंग्लिश में ट्रांसलेट कर दूं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दालें किसका एक अच्छा स्रोत है? तो दाल जो है वह प्रोटीन का जो अच्छा स्रोत माना जाता है, ठीक है, प्रोटीन का अच्छा स्रोत माना जाता है। वसा हमें जनरली फैट जो है हमें मिलता है ऑयली चीज़ से, ठीक है। कार्ब्स आप जानते हैं, राइस, पोटैटोज़ है ना, रोटी, चपातीस, ये सब से हमें कार्ब्स मिलते हैं। तो प्रोटीन से हमें क्या है, प्रोटीन हमें किस में मिलता है? तो प्रोटीन हमें दाल में मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस वनस्पति खाद में अधिकतम प्रोटीन होता है? तो यहाँ 4 ऑप्शन देखिए, इसमें से आपको बताना है कि सबसे ज़्यादा प्रोटीन किस में है। तो सबसे ज़्यादा प्रोटीन जो है वह सोयाबीन में पाया जाता है, ठीक है। आप जानते होंगे सोयाबीन आपने लाइफ में यूज़ भी करा होगा। तो सोयाबीन में सबसे रिच अमाउंट में जो है प्रोटीन पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी फसल मृदा को नाइट्रोजन से भरपूर कर देती है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी। आपको बता दें कि मटर कुल के जितने भी पौधे हैं उनमें राइजोबियम, ठीक है, उनमें राइजोबियम नाम की बैक्टीरिया होती है। अब ये बैक्टीरिया करती क्या है कि ये बैक्टीरिया राइजोबियम बैक्टीरिया जो है वह रूट नोड्यूल्स का निर्माण करती है। किस चीज़ का? रूट नोड्यूल्स का निर्माण करती है। अब ये रूट नोड्यूल्स क्या करते हैं? ये रूट नोड्यूल्स है वायुमंडल में जितने भी स्वतंत्र नाइट्रोजन है ना उनको फिक्स कर देते हैं। इसीलिए मटर कुल के जो फसल होते हैं वो मिट्टी को बहुत ही नाइट्रोजन से भरपूर कर देते हैं। तो इसका राइट आंसर सी था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दालचीनी पेड़ के किस भाग से प्राप्त होती है? तो दालचीनी जो है वह पेड़ के किस भाग से? तो वह छाल से प्राप्त होती है। ऑप्शन सी इसका क्या होगा? करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तारपीन का तेल, तारपीन का जो तेल होता है, है ना, ट्यूरपिन का जो तेल होता है वो किससे प्राप्त होता है? तो तारपीन का जो तेल है वह चीड़ के पेड़ से प्राप्त होता है, ठीक है, चीड़ से प्राप्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लिटमस प्राप्त होता है। तो लिटमस आपको पता है, बचपन में भी आपने 9th 10th में पढ़ा होगा, ब्लू लिटमस, रेड लिटमस, है ना, वो जो एसिड बेस के लिए चेक करने के लिए यूज़ किया जाता था। तो वो किस चीज़ से प्राप्त होता है? तो यह प्राप्त होता है लाइकेन से। किस चीज़ से? लाइकेन से लिटमस प्राप्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि पौधों में जल का परिवहन किसके द्वारा होता है? तो पौधों में जो है वह जल का परिवहन किसके द्वारा होता है? तो वह जाइलम के द्वारा होता है, जाइलम के द्वारा। ऑप्शन सी क्या हो जाएगा? करेक्ट। देखिए जल की बात आया तो जल जाइलम, फोइलम यानी कि फल, ठीक है, मैं ऐसे याद रखता हूँ कि जल, जा से जल, जाय से जाइलम, ठीक है, और फ से फल और फा से फोलम, तो ये आप याद रखिएगा, इस तरीके से भी याद आपको रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भूमि में पौधों की जड़ों के लिए उपलब्ध जल होता है। तो पौधों की जड़ों के लिए जो उपलब्ध जल होता है वो कौन सा जल होता है? वह कोशिकाई जल होता है, ठीक है, सेल्यूलर वाटर। नेक्स्ट क्वेश्चन, पौधों की वृद्धि के लिए कितने आवश्यक तत्वों की जरूरत होती है? तो इसका राइट आंसर जो है वो है 17, ठीक है, 17। 16 कहीं लिखता है लेकिन 17 तरह की जो तत्व हैं वो आवश्यक होती है पौधों की वृद्धि के लिए। तो यहाँ ऑप्शन की जगह 17 होना चाहिए, तो डी ऑप्शन सही हो जाता, 17 अगर होता तब, ठीक है, 17 तत्वों की आवश्यकता होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि पत्तियों की, है ना, हरी महीनता किसकी कमी से होती है? ठीक है, पत्तियों की जो हरी महीनता है वो किसकी कमी से होती है? तो यह होती है मैग्नीशियम की कमी से, ठीक है, मैग्नीशियम की कमी से हरी महीनता पत्तियों में होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वाष्पोत्सर्जन होता है, वाष्पोत्सर्जन यानी कि ट्रांसपिरेशन, ठीक है, वाष्पोत्सर्जन यानी कि ट्रांसपिरेशन यह होता है किससे? तो यह होता है सभी वायु भाग में। तो पेड़ देखिए आप, पेड़ जो दिखता है आपको, ठीक है, तो उस पेड़ के जितने भी ओपन पार्ट्स होते हैं जो एयर के कांटेक्ट में होते हैं उन सभी पार्ट में क्या होता है, ट्रांसपिरेशन की जो प्रक्रिया है वो होती है, यानी कि वाष्पोत्सर्जन की प्रक्रिया होती है, ठीक है। तो ऑप्शन बी इसका क्या हो गया आपका, करेक्ट हो गया, सभी वायवीय भागों में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वाष्पोत्सर्जन मापी यंत्र कौन सा है? तो कौन सा है? यह है पोटोमीटर। पोटोमीटर से हम लोग ट्रांसपिरेशन की जो स्केल है इसको मेजर हम लोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पौधों में वाष्पोत्सर्जन की क्रिया किसमें होती है? तो किसमें होती है? मैंने आपको बताया कि पूरे पौधे में होती है। जितना भी पार्ट जो है ओपन एयर के कांटेक्ट में रहता है उस पूरे पार्ट में क्या होता है, वाष्पोत्सर्जन यानी कि ट्रांसपिरेशन की प्रक्रिया होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया निम्नलिखित में से कौन आवश्यक है? तो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में कौन आवश्यक होता है? तो इसका राइट आंसर जो है वह है ये सभी। सूर्य का प्रकाश रिक्वायर्ड है, बिल्कुल रिक्वायर्ड है। क्लोरोफिल ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड ठीक है, ये सभी रिक्वायर्ड होता है। क्लोरोफिल ही बाद में पता है वो खाना बनाने में हेल्प करता है। तो ये सभी चीज़ें की ज़रूरत होती है प्रकाश संश्लेषण यानी कि फोटोसिंथेसिस में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में निम्नलिखित में से क्या बाहर निकलता है? तो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में क्या बाहर निकलता है? प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में ऑक्सीजन बाहर निकलता है, ठीक है। क्या निकलता है? ऑक्सीजन बाहर निकलता है। आपको प्रकाश संश्लेषण की क्रिया अगर याद होगी केमिकल रिएक्शन, तो ये था CO2 plus H2O, ठीक है, CO2 plus H2O, और ये जो मिलके बनता था किसके प्रेजेंस में? सनलाइट के प्रेजेंस में। सनलाइट के प्रेजेंस में ये क्या बनाता था? C6H12O6, ठीक है, और साथ में O2 भी बनाता था। फिर इसको हम लोग बाद में क्या कहते हैं, बैलेंस कर देते थे, 6 से इसको, 6 से इसको, है ना, और तो इसी तरीके से हम लोग बैलेंस करते थे। तो ऑक्सीजन जो है वो निकलता है, ठीक है, इस प्रकाश संश्लेषण यानी कि फोटोसिंथेसिस में ऑक्सीजन निकलता है। ऑप्शन ए क्या है? करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया कब होती है? तो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया दिन अथवा रात में होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि श्वसन मापन यंत्र क्या कहलाता है? तो श्वसन मापन यंत्र को क्या कहते हैं? रेस्पिरेटोमीटर कहते हैं, ठीक है, रेस्पिरोमीटर कहते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, प्रकाश संश्लेषण में हरे पौधों द्वारा कौन सी गैस छोड़ी जाती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑक्सीजन, ठीक है, ऑक्सीजन। हरे पौधे क्या हैं वो फोटोसिंथेसिस में क्या रिलीज करते हैं? ऑक्सीजन रिलीज करते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन बी क्या है इसका करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, फल पकाने वाला हार्मोन कौन सा है? तो फल पकाने वाला हार्मोन कौन सा है? वह है इथिलीन। आपको बता दें कि ये भी हार्मोन है, ऑक्सीजन भी जो फल में ही पाया जाता है, जिब्रेलिन भी जो है फल का ही हार्मोन है, पौधे का ही, पेड़ का ही हार्मोन है, ये भी पेड़ का ही हार्मोन है। लेकिन जो फल पकाने में जो हेल्पफुल होता है वो होता है इथिलीन। तो यहाँ हार्मोन की बात आई है, पेड़ के हार्मोन की, तो आपको बता दें कुल पांच प्रकार की हार्मोन पाई जाती है। एक होता है ऑक्सिन, एक होता है जिब्रेलिन्स, ठीक है, जिब्रेलिन्स, एक होता है साइटोकिनिन, ठीक है, साइटोकिनिन, एक होता है एब्सिसिस और एक होता है इथिलीन। तो पांच प्रकार की जो है हार्मोन वो पाई जाती है, लेकिन फल पकाने के लिए इथिलीन का इस्तेमाल करते हैं। ऑप्शन बी ए इसका क्या है, करेक्ट है। पौधों की लंबाई में वृद्धि के लिए आवश्यक नहीं है, तो पौधों की लंबाई के लिए वृद्धि, मतलब पौधों की लंबाई में वृद्धि के लिए आवश्यक क्या नहीं है? तो आवश्यक नहीं है सोडियम। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रकाश संश्लेषण क्रिया में मुक्त होने वाली ऑक्सीजन कहाँ से आती है? तो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में जो मुक्त होती है ऑक्सीजन, फाइनली हम लोगों ने देखा रिएक्शन के बाद O2 जो क्रिएट होता है वो किससे निकलती है? वह जल से निकलती है, ठीक है। ऑप्शन बी इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वह यंत्र जिसके द्वारा तने की वृद्धि दर सही रूप से नापी जाती है, तो इसका राइट आंसर होगा ऑक्सीनोमीटर से हम लोग क्या है, पौधे की जो वृद्धि है, वो तनों की वृद्धि है, वो हम लोग नापते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पेड़ों की पत्तियों में पाया जाने वाला हरा पदार्थ क्या कहलाता है? तो हरा पदार्थ क्या कहलाता है? वह क्लोरोफिल कहलाता है। इजी क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पादप रोगों का सबसे उत्तरदायी कारक कौन है? तो पादप रोगों का सबसे उत्तरदायी कारण है फफूंदी, ठीक है, फफूंदी। अच्छा फ्रेंड्स, आज वीडियो बहुत लेट अपलोड होने का कारण ये है कि हम लोगों ने ट्राई किया वीडियो अपलोड करने का, बट नोटिफिकेशन जा ही नहीं रहा था। इस कारण हम लोगों ने 2-3 बार वीडियो डिलीट किया, ठीक है, यही कारण है कि आज वीडियो लेट अपलोड हो रहा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पेड़ व पौधों का खाना तैयार करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो इसे हम क्या कहते हैं? फोटोसिंथेसिस कहते हैं, ठीक है, फोटोसिंथेसिस से पेड़ और पौधों में खाना तैयार होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा पादप हार्मोन बौने पौधों को लंबा कर देता है तथा फूल बनने में भी मदद करता है? तो इसका राइट आंसर है जिब्रेलिन, ठीक है। आपको बताया था पौधों में बहुत सारा हार्मोन पाया जाता है, ऑक्सीन, जिब्रेलिन, साइटोकिनिन, है ना, एब्सिसिक एसिड, एथिलीन। तो इसमें जो जिब्रेलिन का काम है वो क्या करता है कि पौधों को लंबा कर देता है, बौने पौधों को। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि छुई मुई की पत्ती, ठीक है, छुई मुई की पत्ती में गति होती है, तो छुई मुई की पत्ती में क्या गति होती है? तो कंपानुकुंचन गति होती है, ठीक है, कंपानुकुंचन। अब ये क्या है? तो ये डिस्पेंसेशन, ठीक है, डिस्पेन इसका इंग्लिश होता है कंपानुकुंचन का डिस्पेंसेशन, ठीक है, डिस्पेंसेशन गति होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि खैरा रोग किस फसल से संबंधित है? तो खैरा रोग जो है वह किससे संबंधित है? धान से संबंधित है। किससे संबंधित है? धान से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खैरा रोग किसके कारण होता है? तो खैरा रोग जो है वह जस्ता की कमी के कारण, ऑप्शन बी क्या है इसका करेक्ट, जस्ता की कमी के कारण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चाय में लाल रस्ट रोग किसके कारण होता है? तो चाय में लाल रस्ट रोग हरे शैवाल यानी कि ग्रीन अलगी के कारण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नींबू का कैंकर रोग, नींबू का जो कैंकर रोग होता है इसमें ये किस कारण से होता है? यह बैक्टीरिया यानी कि जीवाणु के कारण से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मिलीबग किस फसल से संबंधित है? तो मिलीबग जो है वह संबंधित है सरसों से। किससे संबंधित है? सरसों से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गेहूं से संबंधित रस्ट रोग पर कार्य करने वाले वैज्ञानिक कौन थे? तो यह थे केसी मेहता, ठीक है, केसी मेहता ने रस्ट रोग पे काम करा था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अग्नि निर्जा रोग किससे संबंधित है? तो अग्नि निर्जा रोग है वह संबंधित है सेब से। किससे संबंधित है? सेब से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सिट्रस कैंकर है, तो सिट्रस कैंकर क्या है?
वह नींबू का एक रोग है, ठीक है। सिट्रस कैंकर नींबू में पाए जाने वाला एक रोग है। नेक्स्ट है कि आलू में जो ब्लैक हार्ट नामक जो रोग होता है किसके कारण होता है? तो यह होता है ऑक्सीजन की कमी के कारण, ठीक है, ऑक्सीजन की कमी के कारण। तो आप याद रखिएगा कि ब्लैक हार्ट जो है वो रोग किस में होता है? वो आलू में होता है, ये भी क्वेश्चन है। और ये किसके कारण? तो ऑक्सीजन की कमी के कारण होता है, ठीक है, आप याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पादपों यानी कि पेड़ों में बना खाद्य पदार्थ पौधे के विभिन्न अंगों में किसके द्वारा पहुंचता है? तो आपको मैंने उस समय बताया था जाइलम के द्वारा जल पहुंचता है, और फल यानी खाद्य पदार्थ जो है वो किसके द्वारा पदार्थ पहुंचता है? वह पदार्थ है फ्लोएम के द्वारा, ठीक है। तो ए ऑप्शन राइट है इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पादपों में जल तथा खनिज लवणों का संचालन किसके द्वारा होता है? तो ये ऑप्शन थोड़ा गड़बड़ है यहाँ। आपको पता है कि जल का जो संचालन है वह कौन करता है? वह जाइलम करता है। और खाद्य पदार्थों का संचालन कौन करता है? फाइलम। तो जाइलम फाइलम दोनों होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डेसिबल किसे नापने के लिए प्रयोग में लाया जाता है? तो डेसिबल जो है वह वातावरण में ध्वनि, ठीक है, वातावरण में ध्वनि की तीव्रता जो है उसे नापने के लिए प्रयोग में लाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वंशागति के अध्ययन से संबंधित जीव विज्ञान की शाखा क्या है? तो वंशागति के बारे में जो हम लोग पढ़ते हैं जेनेटिक्स के बारे में, उसमें जीव विज्ञान की क्या कौन सी शाखा है? यह है आनुवंशिकी, ठीक है, जेनेटिक्स में ही हम लोग वंशागति पढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसको आनुवंशिकी का पिता कहा जाता है? तो आनुवंशिकी का पिता जो है वह मेंडल को कहा जाता है। किसे? मेंडल को। नेक्स्ट क्वेश्चन है जीन शब्द का प्रतिपादन किसने किया है? तो जीन शब्द का जो प्रतिपादन है वह जोहानसन ने किया था। किन्होंने? जोहानसन ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है जीन्स बने होते हैं, तो जीन्स जो है वह बने होते हैं किससे? वह डीएनए से बने होते हैं, ठीक है, डीएनए से बने होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रयोगशाला में सर्वप्रथम डीएनए का संश्लेषण किसने किया था? तो वह हरगोविंद खुराना ने किया था, हरगोविंद खुराना। नेक्स्ट क्वेश्चन है किसके द्वारा अनुवांशिकता के विज्ञान को अनुवांशिकी कहा गया है? तो वाटसन के, ठीक है, वाटसन के द्वारा जो अनुवांशिकता का जो विज्ञान है उसे अनुवांशिकी कहा गया है। नेक्स्ट देखिए कि अनुवांशिकी यानी कि जेनेटिक्स उत्परिवर्तन, ठीक है, उत्परिवर्तन होता है, यानी कि जो है म्यूटेट्स, उत्परिवर्तन को हम लोग क्या कहते हैं? म्यूटेट्स कहते हैं, म्यूटेट्स होता है तो किसमें? तो इसका राइट आंसर है option A chromosomes. Next question है सेल यानी कि कोशिका नाम किस जीव वैज्ञानिक ने सर्वप्रथम दिया था? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? रॉबर्ट हुक ने, ठीक है, रॉबर्ट हुक ने सेल को सबसे पहले नाम दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कोशिका में प्रोटीन संश्लेषण कहाँ होता है? तो प्रोटीन संश्लेषण कोशिका के राइबोसोम्स में होता है, राइबोसोम्स में।
नेक्स्ट क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का, 80% से अधिक सेल यानी कि कोशिका में पाया जाने वाला पदार्थ क्या है? तो यह है जल, ठीक है, जल पाया जाता है, 80% से अधिक पाया जाता है सेल में। और आज के जो क्विज है उसका क्वेश्चन यह है कि गोल्जी काय का प्रमुख कार्य क्या है, ठीक है। तो इसका जवाब आपको उत्तर कमेंट बॉक्स में देना है। और कल हमने जो भी प्रश्न आपसे पूछे थे उसका जवाब है ऑप्शन सी। अब प्रश्न क्या था उसके लिए आपको वीडियो देखना होगा, तो उसका उत्तर है ऑप्शन सी, ठीक है। और ये वीडियो कैसा लगा आपको ये कमेंट ज़रूर करिए, ठीक है। और वीडियो आज लेट अपलोड होने का कारण यही है और नोटिफिकेशन जा नहीं रहा था, ठीक है। तो चलिए, वीडियो देखने के लिए thank you, धन्यवाद, जय हिंद।